नेता विपक्ष राहुल गांधी lok sabha में लगातार ये मांग कर रहे हैं कि नीट पर चर्चा हो। पिछले सात सालों में सत्तर से ज्यादा बार पेपर लीक हुए हैं, ये गंभीर मसला है, इस पर चर्चा होनी चाहिए। लेकिन आखिर क्यों ओम बिरला चर्चा की इजाजत नहीं देते? दोस्तों, lok sabha में एक बार फिर से राहुल गांधी खड़े हुए और उन्होंने कहा कि नीट पर हम चर्चा चाहते हैं और हमारी ये मांग है कि केंद्र सरकार भी इस पर चर्चा करे, क्योंकि सात सालों में जिस तरह से सत्तर बार पेपर लीक हुआ है, देश के दो करोड़ युवाओं का भविष्य अधर में अटका है, ये महत्वपूर्ण मुद्दा है। युवाओं के बीच एक संदेश जाना बेहद जरूरी है। दोस्तों, राहुल गांधी अपनी बात रख ही रहे थे कि उनके बोलते बोलते देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह खड़े हो गए और राजनाथ सिंह ने कहा कि इस तरह से चर्चा नहीं हो सकती। राहुल गांधी बार-बार ये बात कहते रहे कि इस पर चर्चा कीजिए। पिछली बार भी जब राहुल गांधी ने चर्चा की बात की तो आप जानते हैं किस तरह से उनका माइक बंद किया, और आज एक बार फिर जब राहुल गांधी ने नीट का मुद्दा उठाया तब भी उनकी बात को रोकने की कोशिश की गई। सबसे पहले आप राहुल गांधी की बात सुनिए और उसके जवाब में राजनाथ सिंह ने क्या कहा है यह भी सुनिए।
जो नीट का इशू है वो parliament के लिए ज़रूरी है, इसलिए मैसेज देने के लिए हम चाहते थे कि एक दिन parliament चर्चा करे।
ओके, ठीक है, आप नोटिस आप नोटिस दे दें, मैं देखता हूं, ठीक है। हाँ,
Sir, at least allow, sir, allow, sir, LOP to conclude, sir.
No, conclude कर दिया उन्होंने पहले विषय।
अध्यक्ष महोदय, ये पूरा सदन इस बात से अवगत है कि संसद की कार्रवाई कुछ रूल्स और प्रोसीजर्स के आधार पर चलती है। रूल्स और प्रोसीजर्स के अतिरिक्त कुछ हेल्दी ट्रेडिशंस हैं संसद की, जिसके आधार पर कार्रवाई चलती है। और मानता हूँ कि ये हेल्दी ट्रेडिशंस हमारे संसद की एक सबसे बड़ी ताकत है। जब कभी भी राष्ट्रपति जी के अभिभाषण पर चर्चा होती है तो आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि अपने लंबे संसदीय जीवन में जो मैंने देखा है उस आधार पर मैं कह सकता हूँ कि अन्य किसी विषय पर उस समय चर्चा हुई हो।
दोस्तों, राहुल गांधी और राजनाथ सिंह की इस चर्चा के बाद राहुल गांधी एक बार फिर खड़े हुए और राहुल गांधी ने कहा कि ठीक है, राष्ट्रपति के अभिभाषण की वजह से अगर आप चर्चा नहीं चाहते हैं तो फिर आप एक दिन तय कर लीजिए, आप और हम एक दिन तय कर लेते हैं, पूरा एक दिन डेडिकेट कर देते हैं नीट को, छात्रों को, और पूरे एक दिन तक उस पर बात करते हैं, चर्चा करते हैं। राहुल गांधी ने यह बात रखी और राहुल गांधी ने कहा कि चर्चा के लिए एक दिन तय कीजिए। अब जब राहुल गांधी ने यह बात कही कि चर्चा के लिए एक दिन तय कीजिए तो ओम बिरला ने कहा कि यह तय करने का अधिकार मेरा है। अब दोस्तों, यहां पर इस बात को समझना बेहद जरूरी है कि जब देश का नेता विपक्ष, जो lok sabha में नेता विपक्ष हैं राहुल गांधी, चुने हुए सांसद हैं, वो बार-बार नीट पर चर्चा की मांग कर रहे हैं, तो आखिर सरकार इस चर्चा से भाग क्यों रही है और lok sabha स्पीकर चर्चा के लिए समय क्यों नहीं देना चाहते? lok sabha स्पीकर ये तो कह रहे हैं कि वो समय देने का अधिकार उनका है, ये निर्णय वो करेंगे और कोई नहीं करेगा, यानी उनको अपने निर्णय के बारे में पता है।
फैसला लेना है ये उनको पता है, तो फिर आखिर जब उनको ही तय करना है तो वो एक दिन क्यों नहीं तय कर देते? अगर विपक्ष इस बात को बार-बार उठा रहा है कि नीट पर चर्चा होनी चाहिए, तो lok sabha स्पीकर एक दिन क्यों नहीं तय कर देते? आप किसी छुट्टी का दिन तय कर लीजिए, आप रविवार का दिन तय कर लीजिए, आप शनिवार का दिन तय कर लीजिए, आप कुछ घंटे तय कर लीजिए, 4 से 5 घंटे का समय तय कर लीजिए जिसमें प्रधानमंत्री भी हो, नेता विपक्ष भी हो और देश का चुना हुआ हर सांसद इस चर्चा में हिस्सा ले, सदन में मौजूद हो, कोई भी सांसद इस चर्चा से भागे नहीं, उस दिन सदन में अनुपस्थित ना रहे। यह जिम्मेदारी तो ओम बिरला की है, क्योंकि अगर ओम बिरला ये बात कहते हैं कि ये फैसला लेने की जिम्मेदारी उनकी है, ये निर्णय उनका होगा, वो जब चाहेंगे तब चर्चा होगी, तो lok sabha स्पीकर चर्चा क्यों नहीं चाहते? दोस्तों, इससे तो यही समझ में आता है कि सरकार एक तरफ जहां चर्चा से भाग रही है तो दूसरी तरफ ओम बिरला सरकार को बचाने की कोशिशों में लगे हैं। वो भी नहीं चाहते कि इस बेहद संजीदा मुद्दे पर बहस हो। आखिर जब देश के करोड़ों युवाओं का भविष्य दांव पर है, वो परेशान हैं, ऐसे में उनके इस भविष्य से जुड़े मुद्दे पर चर्चा क्यों नहीं होनी चाहिए? अगर देश का विपक्ष बार-बार कह रहा है कि आप इस पर चर्चा कीजिए, तो फिर वो कौन सी मजबूरी है जिसकी वजह से narendra modi और उनकी पूरी सरकार इस चर्चा से भाग रही है और lok sabha के स्पीकर ओम बिरला ये चर्चा नहीं होने देना चाहते? वो भी चर्चा के लिए कोई तारीख तय नहीं कर रहे। दोस्तों, ये बेहद गंभीर मसला है। जिस तरह से विपक्ष मांग कर रहा है और सरकार भाग रही है और lok sabha के स्पीकर चर्चा के लिए समय नहीं दे रहे, देश का युवा, देश का छात्र इस पूरी घटना को lok sabha में जो कुछ चल रहा है नीट पर उसको देख रहा है और समझ भी रहा है। दोस्तों, इस बेहद जरूरी खबर पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।